दोस्तों कश्यात मजद ना मजद असला बाज़ा आज का जो व्लॉग है वो है मिडिया मोड के उपर ही जिसा मैंने लास्ट व्लॉग में देख बोला था आपको कि वह लास्ट ताम जो मैंने किया था वो किया था माइक क्रोफोन जैक करके 3.5 mm का जैक में डालके वो मैंने श रखा था तो सवजेस से क्या दिक्कत आती है शूट करने के डाइम पर वो में सिर्फ दिखाना जाता हूँ क्योंकि जो प्लाइन कर रहे हैं ये मीडिया मोड खरीने के लिए उनके लिए वीडियो होगा और कॉलिटी तो आपने देखा है तो वापस एक बार देख लो कॉल विक्त शुर्ड पार निकाल के लिए जो डिकर यह किसिंग के बाद बैक्रियों के बाद हम लोग ऑसको रिंच रेस्टार्ट कर सकते हैं तो फिर कुछ भी नहीं कह सकते हैं तो लेंदी प्रसेशर और वो मीडिया मोड़ें तोड़ा सा डेलिकेट भी है लेकिन कॉम्पैक्ट है बहुत अच्छा लगा है मुझे अभी तक कुछ प्रॉलम नहीं लगा है तोड़ा सब मेहनत करना पड़ेगा तो देखते हैं फुटेज देख लो आपके तो दोस्तों ज क्योंकि मैंने रेकॉर्डिंग का बटन ही आन नहीं किया था तो प्रॉलम था अभी रेडी है लेके जा रहा हूं तो इसमें सीन यह है कि इसको हुआ है फाइयर्स फाइयर्स होगा अभी और 30,000 के उपर चला है हुआ है मैंने ताम करता हूं आपको मिलता हूं रोड पे रह तो कि अब बहुत करेंगे तो इसके बारे में बात करने का था कभी मैंने यह गाड़ी का कभी जिकर नहीं किया था तो अज यह गाड़ी के बारे में भी आपको बोलूंगा और मोटर व्लॉकिंग यह इसके उपर करूंगा दोस्तों अभी तक जितना भी आपने फुटेज देखा है तो आपको क्या लगा रहेगा यह लगा रहेगा की एश जे कैम इन गोप्रो वर्जिन तो प्रावलम यह कि मैंने जो माइक सेटप किया है नहीं तो फ्रंट कैमरा सॉरी फ्रंट माइक्रोफोन ओन रहने के वज़ कर रहा हूं और वो भी मैं गोप्रो वर्जन का तो बस इतना ही कि दिखाना था तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी ना कुछ तो आवाज आया है बहुत जोर से शाय से बारिश चालो है ना तो बहुत जोर से आवाज आ रहे आपको आया कि नहीं मालुम नहीं लाइकन भी दबा देना तो फिर फटावट फटावट जैसा वीडियो आएगा वह ऐसा आपको नोडिफिकेशन आ जाए तो टेक केर स्टे हेल्दी स्टे सेव बाई बाई